Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं Chapter 5 Class 9th का इंट्रोडक्शन टू Euclid Geometry। अब ज्योमेट्री से रिलेटेड तो आप पढ़ के आ चुके हैं प्रीवियस चैप्टर के अंदर भी, किसी भी पॉइंट की, किसी भी शेप या फिगर की या फिर किसी की लोकेशन को रिप्रेजेंट करना ग्राफ की हेल्प से या फिर अपने प्लेन पेपर पे, उसको बोलते हैं हम ज्योमेट्री। अब Euclid Geometry क्या था कि यूक्लिड एक साइंटिस्ट था, उसने जो ज्योमेट्री में यूज होने वाली टर्म्स है ना, उनके बारे में कुछ हमारे को इन्फॉर्मेशन दी कि ये चीज़ें होती क्या हैं, उसके बारे में हम इस चैप्टर के अंदर डीपली पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपनी Euclid Geometry के अंदर जो आते हैं डेफिनेशंस हैं, जो यूक्लिड ने कुछ डेफिनेशंस दी थी हमारी ज्योमेट्री के ऊपर, तो उनके बारे में हम एक बार अच्छे से पढ़ लेते हैं। ये है हमारी कुछ डेफिनेशंस। इसके बाद हम एक्सियोम्स पढ़ेंगे, पोस्टुलेट्स पढ़ेंगे। जिसको ये डेफिनेशन, एक्सियोम्स और पोस्टुलेट्स क्लियर हो गए, इस चैप्टर के अंदर कुछ भी नहीं बचेगा, सारा का सारा चैप्टर इन्हीं तीन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले हम कुछ डेफिनेशंस की बात कर लेते हैं। A point is that which has no part. एक पॉइंट जो होता है हमारा, उसका कोई भी पार्ट नहीं होता है। पार्ट मतलब इसको हम सब डिवाइड नहीं कर सकते, तो ये हमारा क्या होगा, एक सिंगल पॉइंट होता है जिसको हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते। फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट है a line is breathless length. एक लाइन जो होती है वो ब्रेथलेस लेंथ होती है। लेंथ मतलब एक डिस्टेंस होता है, एक तरीके का मेजरमेंट होती है जिसकी कोई भी ब्रेड्थ हम काउंट नहीं करते, मतलब लेंथ है, ब्रेड्थ इसकी नहीं है। थर्ड पॉइंट क्या था, end of a line are points. अब कोई भी एक लाइन ड्रॉ करते हैं, जैसे ये लाइन है, उसके एंड्स जो होंगे वो क्या होंगे, पॉइंट। ये जो एंड्स बोले जाएंगे ये क्या होंगे, पॉइंट। और हमेशा लाइन जो ड्रॉ की जाती है वो दो पॉइंट्स के बीच में ड्रॉ की जाती है। जैसे इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हमने क्या कर दिया कि लाइन ड्रॉ कर दी। तो उसने कहा है किसी भी लाइन के एंड पॉइंट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे पॉइंट होते हैं। ठीक है, लास्ट नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, फोर्थ क्या है, a straight line is a line which lies evenly with the points on itself. एक स्ट्रेट लाइन वो लाइन होती है जिसके पॉइंट उसी लाइन के ऊपर एग्जिस्ट करते हैं। अब देखो ये पॉइंट्स है हमारे, ये इसी लाइन के ऊपर एग्जिस्ट करेंगे, और कोई भी अगर इस पॉइंट लेते हैं हम इस लाइन पे तो वो उस लाइन के ऊपर ही एग्जिस्ट करेंगे, बाहर उसके पॉइंट एग्जिस्ट नहीं करेंगे। ये मतलब था फोर्थ पॉइंट का। नेक्स्ट है fifth point, a surface is that which has length and breadth only. एक सरफेस वो होता है जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ होती है। अब जैसे हम रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेते हैं, स्क्वायर ड्रॉ कर लेते हैं, तो इसके अंदर क्या होता है, ये क्या है हमारे सरफेस, तो इसके अंदर क्या होगी, लेंथ भी होगी और हमारी ब्रेड्थ भी होगी। I hope fifth point भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। नेक्स्ट बात करेंगे सिक्स्थ पॉइंट की, the edge of a surface are lines.
जो भी हमारा सरफेस होता है उसकी एजिज जो होती है ना वो लाइंस होती हैं। अब देखो इसकी एज क्या है, ये एज है, ये एज है, ये एज है, ये एज है, तो ये सभी क्या है हमारी अलग अलग से लाइंस हैं। तो उसने ये कहा है किसी भी सरफेस की जो एज होती है वो क्या होती है, लाइंस होती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, a plane surface is a surface which lies evenly with the straight lines on itself. एक प्लेन सरफेस वो सरफेस होता है जिसके ऊपर हमारी लाइंस जो हैं होती हैं। अब जैसे मान लिया ये पेज क्या है हमारा सरफेस है, अब कोई भी लाइन ड्रॉ करते हैं हम, जैसे ये कर दी, ये कर दी ड्रॉ, तो ये सभी क्या है इसी सरफेस के ऊपर लाई करेंगे। तो सेवंथ पॉइंट का मतलब ये है कि मतलब जितनी भी लाइंस होती हैं वो किसी न किसी सरफेस के ऊपर ही लाइन लाई करती हैं। I hope आपको ये सेवन डेफिनेशंस अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। नेक्स्ट बात करेंगे अपनी एक्सियोम्स की। अब हमारे पास आ जाते हैं सेवन एक्सियोम्स। एक्सियोम्स का मतलब क्या होता है, हम यहाँ पे एक बार एक्सियोम्स का मतलब समझेंगे क्या चीज होती है। एक्सियोम्स मीन्स होता है रूल्स, या फिर हम हिंदी में बात करें सिद्धांत भी कह सकते हैं, नियम भी कह सकते हैं। मतलब वो तो एप्लीकेबल होंगे ही होंगे हमारे, मतलब लॉज बना दिए गए, कानून बना दिया गया एक तरीके से कि मतलब ये तो हमारे ज्योमेट्री में यूज होने ही होने हैं। मतलब ये चीजें जो होती हैं एप्लीकेबल ऑन ऑल मैथ्स होती हैं, मतलब पूरे के पूरे मैथ पे अप्लाई की जा सकती हैं, मतलब कहीं भी भी यूज हो सकती हैं। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट पढ़ेंगे हम वो पढ़ेंगे पोस्टुलेट्स। पोस्टुलेट्स के बारे में बाद में बताऊंगा, पहले हम ऑक्सियोम्स को पढ़ लेते हैं कि हमारे पूरे मैथ के ऊपर ये ऑक्सियोम्स हमारे अप्लाई होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे क्या है, things which are equal to the same things. एक थिंग कोई दूसरी थिंग के इक्वल है, are equal to one another, तो वो आपस में क्या हो जाती है, एक दूसरे के इक्वल हो जाती है। ये वैसे डेफिनेशन से आपको अच्छे से क्लियर नहीं होंगे, हम एग्जांपल लेके समझेंगे ना तब अच्छे से क्लियर होंगे। देखो उसने क्या कहा है, things which are equal to the same thing means मान लिया हमारे पास क्या है, एक थिंग्स है ए, वो किसी दूसरी थिंग्स के इक्वल है बी के इक्वल, और ये बी जो है किसी और दूसरी थिंग्स के इक्वल है, बी इक्वल टू क्या है सी के, तो ए इक्वल टू सी भी होगा, ए इक्वल टू क्या होगा, सी होगा। ये मतलब है हमारे फर्स्ट ऑक्सियोम्स का, मतलब things which are equal to the same things are equal to one another, मतलब एक जो है बी के इक्वल है और बी किसी सी के इक्वल है तो ए इक्वल टू सी होगा। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। सेकंड ऑक्सियोम्स क्या है, if equals are added to equals the wholes are equal. इसका मतलब क्या है, अगर मान लिया दो टर्म आपकी इक्वल दे दिया आपने, ए इक्वल टू बी लिख दिया, ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, कई बार हम क्वेश्चंस में करते हैं लेफ्ट हैंड साइड भी टू ऐड कर दिया, राइट हैंड साइड भी टू ऐड कर दिया, तो ये तब भी इक्वल ही रहेंगे। इसका कहने का मतलब ये है, अगर दो इक्वल चीज में कोई इक्वल चीज ऐड कर दी जाए दोनों साइड तो वो तब भी इक्वल ही रहते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे मान लिया x इक्वल टू वाई बोल दिया आपने, ठीक है, तो यहाँ पे कर दिया x प्लस थ्री और यहाँ पे भी कर दिया प्लस थ्री, तो x plus three equal to y plus three ही तो रहेगा हमारा, ठीक है। और एग्जाम्पल जैसे फाइव इक्वल टू फाइव है, अब इस तरफ मान लिया टू ऐड कर दिया, इस तरफ भी टू ऐड कर दिया, तो फाइव प्लस टू क्या हो गया, सेवन इक्वल टू सेवन ही तो आया अब भी। तो उसका कहने का मतलब ये है कोई इक्वल चीज को अगर दोनों साइड ऐड किया जाए तो वो हमारी क्या रहती है, टर्म्स इक्वल रहती है। नेक्स्ट है if equals are subtracted from equals the remainders are equal. तो यहाँ पे भी क्या कहा है, अगर दोनों दो टर्म हमारी इक्वल है और दोनों तरफ सेम चीज को सब्ट्रैक्ट किया जाता है तब भी इक्वल आती हैं। ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। जैसे a इक्वल टू बी है तो a minus three b minus three भी हमेशा क्या रहेगा, equal. Clear. Fourth point, things which are coincide with one another are equal to one another. अगर कोई दो चीज एक दूसरे के ऊपर कोइंसाइड्स करती हैं, अब जैसे मान लिया ये एक स्क्वायर है, कोई दूसरा स्क्वायर है सेम लेंथ ब्रेड्थ का, इसी के ऊपर लाई करेगा, ठीक है, तो एक दूसरे के ऊपर कोइंसाइड कर गई, कोइंसाइड का मतलब एक दूसरे के ऊपर लाई करना, तो एक स्क्वायर दूसरे स्क्वायर के ऊपर आ गया, तो ये दोनों स्क्वायर क्या होंगे, हमेशा इक्वल होंगे one another. Clear. Next, the whole is greater than a part. Whole का मतलब होता है कंप्लीट वैल्यू उसके पार्ट से हमेशा बड़ी होती है। अब जैसे एक रुपया है, क्या है, वन रुपी, अगर मैं इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड करूं तो कैसे डिवाइड करूंगा, पच्चीस पैसे मतलब ट्वेंटी फाइव पैसे, ट्वेंटी फाइव पैसे और ट्वेंटी फाइव पैसे, तो ये वन रुपीज के क्या हो गए, पार्ट्स। तो उसने क्या कहा है कि जो ये पार्ट्स होते हैं ना, हमेशा इससे होल वैल्यू से हमेशा छोटे होंगे। अब किसी चीज को ब्रेक कर दोगे, जैसे ये पेज है इसको ब्रेक कर दूं मैं, तो इसकी लेंथ ब्रेड जो ब्रेक होके आएगी वो इस बड़े पेज से तो हमेशा छोटी ही आएगी ना। तो यही चीज कहा है उसने कि होल वैल्यू से हमेशा पार्ट्स जो होते हैं वो छोटे होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं, things which are double of the same things are equal to one another. अब ये चीज समझो क्या कहा है उसने, अगर मान लिया a इक्वल टू बी है और a इक्वल टू क्या है, c है। देखो a इक्वल टू बी बोला है, a इक्वल टू सी बोला है, तो इसका मतलब b इक्वल टू सी होगा। बट उसने क्या कहा है, अगर मैं a को डबल कर दूं और इस a को भी क्या कर दिया, डबल, किसी एक थिंग को क्या कर दिया, डबल, तो अब b क्या रहेगा, b इक्वल टू सी ही रहेगा हमारा। समझ में आई बात? देखो मान लिया x इक्वल टू टू है और x इक्वल टू मान लिया आपका कुछ और वैल्यू है, यहाँ पे मान लेते हैं हमें कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं, और यहाँ पे x is equal to मान लिया टू एन ले लिया हमने, ठीक है। अब इसको टू से डिवाइड कर मल्टीप्लाई कर दिया, इसको भी डबल कर दिया, ये डबल कर दिया, ये डबल कर दिया, तो यहाँ पे डबल किया है तो ये भी क्या हो जाएगा, डबल फोर हो गया, ये भी क्या हो गया फोर एन, तो four equal to four n ही बोला जाएगा। अब एन की वैल्यू पे डिपेंड करेगी ये सिचुएशन कि ये कब इक्वल होगा, n is equal to one पे। समझ में आई बात, किसी चीज का डबल हमेशा इक्वल ही रहेगा। Things which are halves of the same things are equal to one another. अब यहां पे देखो a equal to be है, a equal to सी है। अगर मैं a का हाफ कर दूं, a by two, a by two, तब भी b equal to सी ही रहेगा, क्योंकि हमने दोनों टर्म्स का क्या कर लिया, हाफ कर लिया। समझ में आई बात। देखो मैंने मान लिया a को दिए दस रुपये, b को दिए बीस रुपये, ठीक है। रेशो देखो b के पास क्या है, इससे डबल है, ये a को दे रखे हैं दस रुपये, b को दे रखे हैं ट्वेंटी रुपीज। मान लिया इन दोनों को क्या कर दूं मैं, हाफ कर दूं, तो तब भी तो इसके पास b के पास डबल ही तो रहेंगे इसके पर रुपए। देखो a by two कर दिया, b by two कर दिया, इसके कितने हो गए फाइव, इसके हो गए टेन, तो अब भी तो फाइव जो है वो टेन जो है फाइव का डबल है। तो मतलब हाफ करने से या डबल करने से कोई भी इफेक्ट हमारी क्वांटिटी के ऊपर नहीं आएगा। I hope आपको एक्सियम्स अच्छे से क्लियर हो गए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अपने पोस्टुलेट्स की, मोस्ट इंपॉर्टेंट है पोस्टुलेट्स। पोस्टुलेट्स की बात करें तो हम सबसे पहले आपको बताएंगे कि पोस्टुलेट्स होते क्या हैं। पोस्टुलेट्स होते हैं किसी चीज को एज्यूम करना या क्लेम कर लेना एज ट्रू, मतलब किसी चीज को ट्रू मान लेना क्या कहलाता है हमारा पोस्टुलेट्स। और उसको हमने प्रूव करके दिखाना होता है फिर कि हमने किसी चीज को ट्रू मानना है और उसको हम क्या करेंगे फिर प्रूव करके दिखा देंगे, वो हो जाएगा हमारा पोस्टुलेट्स। तो यहाँ पे पोस्टुलेट फर्स्ट की बात करते हैं क्या है। A straight line may be drawn from any one point to another point. उसने क्या कहा है कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक क्या की जा सकती है, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की जा सकती है। बिल्कुल की जा सकती है। अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो हमेशा स्ट्रेट लाइन से ही हम क्या करेंगे, ज्वाइन करेंगे। तो हम इसको मान लेते हैं कि एक स्ट्रेट लाइन है, पोस्टुलेट्स है। Second postulate, a terminated line can be produced indefinitely. कोई भी एक टर्मिनेटेड लाइन है, ये हो गई मान लिया हमारी क्या है, टर्मिनेटेड लाइंस, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे, इसको हम इनडेफिनेटली क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं, मतलब बढ़ा सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। इनडेफिनेटली मतलब इनफाइनाइट तक, कितनी भी हम इसकी लेंथ को क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। ये हो गया हमारा postulate second.
नेक्स्ट है, a circle can be drawn with any centre and any radius. बिल्कुल ठीक है, कोई भी हम सर्कल ड्रॉ सक-, कर, कर सकते हैं जिसका कोई भी क्या हो, सेंटर हो और कोई भी रेडियस हो सकता है। मान लिया ये सेंटर मान के आपने और 2 सेंटीमीटर रेडियस मान के क्या कर लिया, एक सर्कल ड्रॉ कर लिया। आपका दिल कर रहा है कि सर मैं तो 3 सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ करूंगा और यहाँ पे सर्कल नहीं, मैं तो यहाँ मानूंगा, तो भाई क्या कर सकते हो आप, इससे बड़ा सर्कल भी ड्रॉ कर सकते हो 3 सेंटीमीटर का। अब आपने कहा सर मैं तो छोटा सा सर्कल ड्रॉ करना चाहता हूं, तो भाई 1 सेंटीमीटर का भी ड्रॉ कर सकते हो। तो मतलब एनी रेडियस एनी सेंटर का हम सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। ये होता है हमारा पोस्टुलेट्स थर्ड। नेक्स्ट बात करेंगे अपने पोस्टुलेट 4 की। पोस्टुलेट्स के 4 के अंदर क्या कहा है, all right angles are equal to one another. जितने भी 90 डिग्री एंगल होते हैं वो हमेशा इक्वल होते हैं, बिल्कुल इक्वल ही होंगे। अब देखो ये एंगल जो है ये 90 डिग्री है, अब इसको चाहे मैं ऐसे बना लूं, ये भी 90 डिग्री ही बोला जाएगा, ये दोनों इक्वली बोले जाएंगे। या फिर मान लिया कोई बड़ी ट्रायंगल के अंदर आ जाए, इस तरीके से आ जाए, ये भी हमारा क्या बोला जाएगा 90 डिग्री। बड़ी फिगर में हो या छोटी फिगर में, 90 डिग्री तो हमारा 90 डिग्री ही रहेगा। तो ये हो गया हमारा postulate 4। Most important postulate जो है, जो एग्जाम्स में आता है, वो है पोस्टुलेट्स नंबर 5। इसी का यूटिलाइजेशन सबसे ज़्यादा होता है, बच्चे इसी में कंफ्यूज रहते हैं। मैं बिल्कुल चुटकियों में आपको बताऊंगा कैसे इसको समझना है। डेफिनेशन पढ़ के करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसका फिगर ड्रॉ करेंगे, अच्छे से समझेंगे तभी आपको क्लियर होगा। ठीक है, तो पहले एक बार डेफिनेशन की बात तो करेंगे हम। यहाँ पे क्या है, if a straight line falling on two straight line, क्या कहा है उसने, अगर दो स्ट्रेट लाइन के ऊपर कोई एक स्ट्रेट लाइन फॉल करती है, तो यहां पे हम करेंगे इसको ड्रॉ। तो ये हमारी जो थी इस सीट के ऊपर देखेंगे हम, a straight line falling on two straight line. मान लिया हमने कोई भी दो स्ट्रेट लाइन मान ली, एक स्ट्रेट लाइन ये होगी, एक स्ट्रेट लाइन ये हो गई, ठीक है। इसके ऊपर कोई भी एक स्ट्रेट लाइन क्या करती है, फॉल करती है, ये गिर गई। यहां तक क्लियर है। Straight line makes the interior angle on the same side of it, तो ये क्या करेगी, दोनों साइड इंटीरियर एंगल्स बनाएगी। इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं, अंदर वाले एंगल। तो ये क्या होगा, मान लिया हमारा एंगल ए है, ये एंगल बी है, ये एंगल सी है और ये एंगल डी है। यहां तक क्लियर। यहां पे क्या कहा है, if of it taken together less than two right angle then the two straight lines it produced indefinitely meets on that side on which the sum of angle is less than the two right angle. उसने क्या कहा है, अगर मैं इन दोनों लाइंस को प्रोड्यूस करूं, प्रोड्यूस मतलब आगे की तरफ बढ़ाऊं, तो जो ये लाइंस है हमारी प्रोड्यूस करेंगे इस तरीके से जाती जाएंगी। अब ये देखो आगे तो मिलने से रही, आगे तो मिलेंगी नहीं, तो ये कहाँ पे मीट कर सकती है हमारी, पीछे मीट करेंगी। तो उसने ये कहा है कि जिस साइड भी ये दोनों लाइन मीट करेंगी ना, उन दो इंटीरियर एंगल्स का sum less than two right angles होगा। मतलब angle C plus angle D less than 180 degree होगा। टू राइट एंगल बोलना है तो एक राइट एंगल की वैल्यू क्या होती है 90 डिग्री, टू राइट एंगल की वैल्यू 180 डिग्री। दोबारा समझो, अगर दो स्ट्रेट लाइन को एक लाइन कट करती है तो उसके जो इंटीरियर एंगल होंगे वो क्या शो करते हैं कि जो हमारी जो दो स्ट्रेट लाइंस थी उनको अगर प्रोड्यूस किया जाए, एक तरफ वो ज्वाइन करती हैं, मीट करती हैं, तो उस साइड के इंटीरियर एंगल्स का सम क्या होगा, लेस देन 180 डिग्री होगा। ये है हमारा पोस्टुलेट्स नंबर 5। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। जिस तरफ भी इंटीरियर एंगल का सम 180 डिग्री होगा उसी साइड लाइन प्रोड्यूस करके आगे मीट करेंगी, अदरवाइज दूसरी साइड हमारी मीट नहीं करेंगी। आई होप आपको पोस्टुलेट 5 क्लियर हो चुका है। कोई डाउट अगर लगे तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अब बात करेंगे अपने क्वेश्चंस की। एक्सरसाइज देखेंगे, आपको इंट्रोडक्शन अच्छे से क्लियर हो चुका होगा, मतलब इसके पोस्टुलेट्स थोड़े से माइंड में होंगे, ऑक्सियोम्स और डेफिनेशंस, उन्हीं का यूज करते हुए हम क्वेश्चंस को चुटकियों में सोल्व करेंगे। आपको समझ में आया होगा, कमेंट करके बताइए मुझे। थोड़ा सा डिफिकल्ट चैप्टर होता है ये, थोड़ा सा ऑक्सियोम्स और पोस्टुलेट समझने में थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है बच्चों को। क्वेश्चंस करेंगे वहां से भी आपको और सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Thank you students for watching this video. Thanks.